वीडियो के अंतर्गत बात करते हैं कुछ महत्वपूर्ण धाराएँ इंडियन पीनल कोड IPC one fifty three one fifty three का one one fifty nine one sixty and one sixty six. इन प्रमुख धाराओं में जो विशेष बातें हैं वो आज हम लोग इस डिस्कस डिस्कशन करते हैं इस वीडियो में। जैसे सबसे पहले आती है इंडियन पीनल कोड की धारा एक सौ तिरपन। हम लोगों ने इससे पहले इस इस लेक्चर सीरीज का एक पार्ट कवर कर चुके हैं, जिसमें जनरली जो अध्याय है, जो ipc का जो अध्याय है, वो हम लोग इस समय चला रहे हैं। लोक शांति के में, के विरुद्ध जो है अपराध होते हैं, मतलब जब लोग, लोगों की जो शांति है, जो हमारे समाज का जो वातावरण है, उसमें जब अशांति फैलाई जाती है, तो उससे संबंधित कुछ धाराएँ हम लोग डिस्कस कर चुके हैं और कुछ शेष महत्वपूर्ण धाराओं को आज हम इसमें बात करेंगे। जैसे सबसे पहले हम लोग बात करते हैं धारा नंबर एक सौ तिरपन की। धारा नंबर एक सौ तिरपन का काफ़ी आजकल यूज होता है, हालाँकि हमेशा से यूज होता रहा है, लेकिन आप लोग मीडिया में देखते होंगे कि धारा नंबर एक सौ तिरपन ये कहती है उपद्रव कराने के आशय से बेहूदगी से प्रकोपित करना। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात है ये प्रकोपित करना, उपद्रव कराने के आशय से बेहूदगी से प्रकोपित करना, मतलब कि आपको कोई उकसा रहा है, आपका कोई कान भर रहा है, आपको कोई उकसा रहा है कि आप विद्रोह करो। विद्रोह करोगे तो क्या होगी, जो लोक में आ, लोक शांति है, जो हमारे समाज का सामाजिक समरसता है, वो बिगड़ेगी, शांति का माहौल बिगड़ेगा। तो ये धारा नंबर एक सौ तिरपन में कही गई है कि जब कोई भी व्यक्ति आपको उकसाता है, प्रकोपित करता है, लोभन देता है कि आप जो हैं विद्रोह करें, आप उपद्रव करें, और जब आप उप, और अगर जो आप उपद्रव कराने, कराने के लिए किसी को कहते हैं हाँ आप करिए, हम आपके साथ खड़े हैं, तो अगर वो उपद्रव सामने वाला व्यक्ति सचमुच में आपकी बात मानकर कर लेता है, तब आप दोषी होंगे और आपको <clears throat> एक वर्ष तक की सजा हो सकती है। अगर उपद्रव सचमुच में हो जाता है तो आपको कितनी सजा होगी, एक अवधि, एक दिन से लेकर के एक साल तक की सजा हो सकती है और आपके ऊपर आर्थिक दंड भी लगाया जा सकता है। और मान लीजिए आपने किसी को उकसाया कि भाई उपद्रव करो और उसने उपद्रव नहीं किया और फिर भी ये बात पुलिस को पता चल जाती है, उसके बावजूद भी आप गुनहगार हैं, क्योंकि आपने उकसाया, आपने लोक शांति को भंग करने का प्रयास किया, तो इसके तहत भी आपको क्या होगा, छः माह तक की जो है सजा मिल सकती है। एक दिन से लेकर के छः माह तक की सजा और प्लस आर्थिक दंड भी लग सकता है। तो एक सौ तिरपन बेसिकली यही है, जब किसी को आप लोभन लालच या जो है उसको उकसाते हैं कि आप उपद्रव मचाइए भीड़ में आंदोलन करने के लिए किसी भी तरह से, तो उसमें आप भी अपराधी माने जाते हैं। अगर वो हो गया, सचमुच में उपद्रव हो गया, तो एक साल तक के लिए, एक दिन से एक साल तक के लिए, और अगर नहीं होता है उपद्रव लेकिन फिर भी आपको पुलिस को पता चलता है तो न्यायालय आपको एक से छः महीने तक की सजा प्लस आर्थिक दंड भी लगा सकता है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं धारा एक सौ तिरपन का ए। धारा एक सौ तिरपन का ए बहुत ही महत्वपूर्ण धारा है। आपको पता है जो हमारा देश है, हमारी कंट्री है इंडिया, इंडिया में बहुत ही डाइवर्सिटी है, बहुत ही विभिन्नता है, विभिन्न प्रकार के लोग रहते हैं, उनकी जातियाँ अलग हैं, बहुत सारी जातियाँ, हजारों हजारों जातियाँ हैं, धर्म कई प्रकार के हैं, विश्व के सबसे ज़्यादा धर्म, सारे धर्म अपने देश में हैं ना, कई सारे धर्मों के लोग रहते हैं, कई सारी रेस रहती हैं यहाँ पे, गोरे काले सभी तरह के लोग रहते हैं। तो लेकिन आए दिन आपको पता है कि आजकल की जो जनरेशन है, पुराने समय में ऐसा तो होता ही था, लेकिन आजकल की नई जनरेशन भी कानून को ना जान करके किसी को जाति के नाम पर और धर्म के नाम पर हिंसा फैलाती है, मतलब उसको, आ, उसको ठेस पहुंचाती है। तो क्या होता है, ipc की धारा एक सौ तिरपन में इसी के तहत कुछ बात की गई है। जब जातीय भाषा या फिर भाषा के आधार पर भी काफ़ी होता है कि हम हिंदी बोलते हैं, हम तमिल बोलते हैं, हम तेलुगु बोलते हैं ना, हम बंगाली बोलते हैं, तो इसमें सब में भी बहुत सारी जो है आपस में कंफ्लिक्ट टकर, टकराव होते रहते हैं कि हमारी भाषा अच्छी है, आपकी भाषा बुरी, हमारी नस्ल अच्छी है, हम गोरे हैं, आप काले हैं, हम इस जाति के हैं, हम उस जाति के हैं, हम इस धर्म के हैं। तो ये सब जब बातें होती है ना, इस जाति धर्म के नाम पर ना जब नफरत फैलाया जाता है, जो कोई भी इसकी कोशिश करता है, तो उसको तीन साल तक की कैद है, आप याद रखिएगा, तीन साल तक की कैद प्लस जुर्माना है। अगर ये अपराध धार्मिक स्थल पर किया जाता है, मान लीजिए आप जाति धर्म को नफरत फैला रहे हैं, कहीं पर भी फैला रहे हैं, लेकिन उसी धार्मिक स्थल पर जाके फैला रहे हैं, तो आपकी सजा को पाँच साल तक भी बढ़ाया जा सकता है ना। अगर आप ऐसे कर रहे हैं तो तीन साल तक की सजा हो सकती है, और जो है अगर नहीं कर रहे हैं, धार्मिक स्थल पर जाके कर रहे हैं, तब पाँच साल तक की सजा आपको मिलेगी, प्लस जुर्माना भी लगाया जा सकता है। तो मुझे पूरा उम्मीद है एक सौ तिरपन का ए भी समझ में आ गया होगा, एक सौ तिरपन भी समझ में आ गया। एक सौ तिरपन में जब किसी को आप उकसाते हैं उपद्रव करने के लिए, और जब है एक सौ तिरपन का ए क्या है, जब आप धर्म जाति भाषा के आधार पर किसी को समाज में नफरत फैलाकर लोक शांति में बाधा डालते हैं, तब आपको सजा मिलती है। उसके बाद में धारा एक सौ उनसठ, आप बहुत सारी फिल्मों, फिल्म देखे होंगे, न्यूज़पेपर में दंगा वर्ड यूज होता है ना। तो जब दो या दो से अधिक व्यक्ति, मतलब आपको ये याद रखना है कि दंगा होने के लिए दो व्यक्ति पर्याप्त हैं, ये धारा एक सौ उनसठ कहती है। इंडियन पीनल कोड की ipc की धारा एक सौ उनसठ के तहत दंगा होने के लिए दो व्यक्ति का पर्याप्त होना बहुत है, दो व्यक्ति भी साथ में होकर के दंगा कर सकते हैं। जब दो या दो से अधिक व्यक्ति लोक स्थान में लड़कर लोक शांति में विघ्न डालते हैं, तब यह कहा जाता है दंगा, इसको दंगा कहा जाता है। दो या दो से अधिक लोग जब लोक शांति में, चाहे आपस में ही लड़ जाते हैं ना, आप बाजार में लड़ जाओ, सब्जी वाले से लड़ जाओ, ठेले वाले से लड़ जाओ, तो वहाँ लोक शांति में तो बाधा हो गई ना, कोई जा रहा है, कोई रोड पे आप लड़ जाते हो तो सारी पब्लिक को परेशानी होती है, तो मतलब लोक शांति में आपने बाधा डाल दी, तो आप इसको दंगा का प्रारूप भी कह सकते कह सकते हैं ना। तो अब आप ऐसा करते हैं तो, और इसी को उपद्रव भी कहा जाता है ना, उपद्रव दंगा, ये सारे, फिर से मैं इस पे एक वीडियो बना दूंगा, इसमें इन शब्दों में कोई विशेष अंतर नहीं है, ठीक।
तो इसके लिए आपको सजा कितनी मिलेगी? सजा का प्रावधान है 160 के अंतर्गत। 160 में कहा गया जो कोई उपद्रव करेगा उसे किसी एक अवधि के लिए कारावास की सजा जिसे एक मास तक बढ़ाया जा सकता है या एक सौ रुपये तक का आर्थिक दंड किया जा सकता है। मतलब आपको एक दिन से लेकर के एक महीने तक की सजा मिल सकती है, एक दिन से एक महीने तक की सजा प्लस सौ रुपये जुर्माना भी लगाया जा सकता है। जैसे आप आए आए दिन आप देखते होंगे चौराहे पे दो लोग लड़ जाते हैं ना, सब्जी वाले लड़ जाओ, बहस कर जाओ रिक्शे वाले से, तो ये भी इसके तहत भी आपको सजा हो सकती है, जुर्माना लग सकता है। उसके बाद सबसे महत्वपूर्ण धारा है जो सभी लोक सेवकों को जानना चाहिए, जितने भी लोक सेवक हैं, जितने भी पब्लिक सर्वेंट हैं, सरकारी कर्मचारी हैं ना, लोक सेवक का मतलब सरकारी कर्मचारी या और भी लोक सेवक में कैटेगरी आती हैं, लेकिन मोटे मोटे तौर पर आप ये याद रखिए, जब जहाँ भी आप लोक सेवक शब्द सुनिए वहाँ ये समझ जाइए कि जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, कोई जो है कोई आ, कोई पोस्ट धारण करता, कोई पद, बहुत बड़ा पद धारण करता हो जिससे जनता को क्या है न्याय मिलता हो, उस, उसके जो है काम करवाता हो, उसका कोई गवर्नमेंट का कोई एजेंट हो, तो ऐसे लोगों को लोक सेवक कहा गया है। इसको ipc की धारा 21 में बहुत डिटेल में मैंने डिस्कस किया है, वो वीडियो आप देख सकते हैं। तो धारा एक सौ क्या कहती है कि लोक सेवक द्वारा किसी व्यक्ति को क्षति पहुंचाने के आशय से विधि की अवज्ञा करना। मतलब आपको पता है जो सरकारी कर्मचारी होते हैं उनके हाथ में भी कुछ पावर होता है ना, कुछ उनको कानून, अगर पुलिस है तो उसके पास कानून का पावर है, या कोई और विभाग है तो उसके पास अपना पावर है। तो अगर को कभी लोक सेवक अपनी विधि विरुद्ध काम करते हैं, लोक सेवक जब जनता में अशांति फैलाते हैं ना, जब जो सरकारी कर्मचारी हैं वो जनता में अशांति फैलाते हैं, बाधा फैलाते हैं, तो इसके लिए भी उनको भी दंड का प्राविधान है। लोक सेवक भी को, को भी क्या मिलेगा, दंड मिलेगा। तो यह जानते हुए आपको सब कुछ पता है कि जो आप कर रहे हैं उससे क्षति पहुंचेगी सामने वाले व्यक्ति को, जनता को, लेकिन फिर भी आप जो है अपने पावर का मिसयूज कर रहे हैं, विधि के विरुद्ध जाकर काम कर रहे हैं, लोक सेवक होते हुए भी ना, तब भी आपको क्या है, एक वर्ष का सादा कारावास। मतलब आप लोक सेवक हैं और आप इतनी बेहूदी हरकत कर रहे हैं ना, कोई ऐसा काम कर रहे हैं जो कोई लोक सेवक होते हुए विधि के किसी ऐसे निर्देश की जो उस ढंग के बारे में हो जिस ढंग से लोक सेवक के नाते उसे आचरण करना है, जानते हुए अवज्ञा, मतलब आपको पता है कि आपको इस तरह से रहना है, उसके बावजूद भी आप गलती करते हैं जिससे लोक शांति में बाधा आती है, तब आपको एक साल तक का सादा कारावास या आर्थिक दंड मिल सकता है। तो मैं जल्दी से रिवीजन करा देता हूँ। एक सौ तिरपन में क्या है, उकसाना, किसी को विद्रोह के लिए उकसाना, अगर उकसा देते हैं आप, अगर वो विद्रोह हो जाता है तो एक दिन से एक साल तक की सजा, अगर विद्रोह नहीं भी होता तब भी आपको छः महीने तक की सजा। एक सौ तिरपन का ए ये कहता है कि जा जाति भाष भाषा के आधार पर जब विद्रोह फैलाया जाता है, नफरत फैलाया जाता है, तब इससे, इसमें क्या है, तीन साल तक की सज़ा है। लेकिन अगर आप धार्मिक स्थल पर ऐसा करते हैं तो पाँच साल तक की सज़ा है। एक सौ उनसठ दंगा के बारे में है, एक सौ साठ में दंगा के लिए जो है उपद्रव के लिए दंड के बारे में है, और एक सौ साठ, एक सौ छाछठ में क्या है, जब लोक सेवक लोक शांति में बाधा करते हैं तो उनको दंड कितना मिलता है, एक साल का सादा कारावास या आर्थिक दंड।